Hello everybody, myself Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस video में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे how can parties be reformed. देखिए, पिछले वीडियो में मैंने आपको क्या बताया था, what are the various challenges which are political parties are facing. हमने देखा था कौन कौन सी परेशानी है, कौन कौन से चैलेंजेस है। चार चैलेंजेस आपको बताए थे, ध्यान है। अब इस वीडियो में हम क्या देखने वाले हैं, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे how can parties be reformed. तो हमने चैलेंजेस तो देख लिए, अब उन चैलेंजेस को ओवरकम कैसे किया जा सकता है, वो सारी परेशानी देखी हमने। हमने देखा कि मनी एंड मसल पावर का यूज होता है तो उसे खत्म कैसे किया जा सकता है। आया समझ में? तो ये उसी टॉपिक से जुड़ा हुआ टॉपिक होगा और आपको इससे ये पता चलेगा कि कैसे पॉलिटिकल पार्टीज को रिफॉर्म किया जा सकता है। Let's start with that. Reform versus willingness to reform. क्या समझ आया इस स्टेटमेंट से आपको? देखिए, स्टेटमेंट को अगर आप समझेंगे तो ये कुछ इस तरह से बताना चाह रहा है कि हमें रिफॉर्म की जरूरत है। रिफॉर्म की किस सेंस में जरूरत है कि हाँ, पॉलिटिकल पार्टीज में बदलाव आना चाहिए, जितने भी चैलेंजेस से वो परेशान हो रही है तो उन सारे चैलेंजेस को ओवरकम किया जाना चाहिए। लेकिन अगर बात की जाए विलिंगनेस टू रिफॉर्म कि मतलब चेंज लाएगा कौन, पॉलिटिकल लीडर्स ही लाएंगे ना। अब ये बताइए एक चीज कि पॉलिटिकल पार्टीज के सामने जो चैलेंजेस है तो वो कहीं ना कहीं किसी ना किसी को फायदा पहुंचा रहे हैं। जैसे एक स्टोरी बनाते हैं हम कि एक पॉलिटिकल लीडर है। अब उन पॉलिटिकल लीडर का क्या मानना है, उन पॉलिटिकल लीडर का मानना है कि उन्हें पता है कि आप मनी एंड मसल पावर का यूज करोगे तो वो एक गलत है पॉलिटिक्स में, लेकिन वो मनी एंड मसल पावर का यूज करके क्या करते हैं, जीतते हैं चुनाव हर बार। अब अगर बात की जाती है कि इस सिस्टम को हटाया जाए कि कोई मनी और मसल पावर का यूज करके कोई अपने पैसे के दम पे चुनाव ना जीते, इस सिस्टम को हटाया जाए, गवर्नमेंट उसके अगेंस्ट में लॉ बनाए, तो गवर्नमेंट में तो वही इंसान बैठा है जो उस तरीके से आया है। आया समझ में? तो इसके चलते क्या होता है कि इच्छा जरूर है रिफॉर्म की, लेकिन जो लोग रिफॉर्म लाएंगे क्या वो उस चीज के लिए इच्छुक हैं? ठीक है, are they willing to bring reforms, this is the major question. ठीक, तो I hope आपको कंसेप्ट समझ आया। बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है कि बदलाव लाना कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन जो लोग बदलाव लाएंगे क्या वो लोग उस चीज के लिए तत्पर हैं? नहीं है। ठीक है, तो अब यहाँ पे कुछ बताया गया है कि अच्छा ठीक है, ये तो आपने फिलोसॉफिकल एंड पे समझ लिया कि बदलाव क्या है, क्यों नहीं आ रहा है, जो लोग ला सकते हैं वो उस चीज के लिए इच्छुक नहीं है, ये सारी चीज सब कुछ। अब यहाँ पे अगर हम देखें कि efforts and suggestions to reform political parties, तो क्या एफर्ट्स डाले गए हैं या फिर कुछ सजेशंस के फॉर्म में कि क्या किया जा सकता है और क्या किया गया है अभी तक, जिसके चलते हमने रिफॉर्म लाए हैं कहां पर, पॉलिटिक्स में या फिर पॉलिटिकल पार्टी में। तो पॉलिटिकल पार्टीज में क्या क्या रिफॉर्म लाए गए हैं, तो पहले हम देखते हैं एफर्ट्स। ये तीन पॉइंट जो होने वाले हैं, यहाँ पे एक चीज ध्यान रखिएगा, दो चीजें देखो, एफर्ट्स भी हैं, सजेशन भी है। तो एफर्ट्स हम देखते हैं कि क्या किया गया है, उसके बाद में देखेंगे क्या किया जा सकता है। स्टार्ट करें तो सबसे पहला चीज क्या है, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट। एक कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट लाया गया था हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में, जिसके चलते क्या किया गया था, एमपीज और एमएलएज जो डिफेक्शन की प्रैक्टिस को फॉलो करते थे उन्हें रोका गया उसकी मदद से। अब ये मैं आपको पहले कंसेप्ट समझाता हूँ पूरा कि कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट तो आपको समझ आ गया कि संविधान में संशोधन किया गया, कॉन्स्टिट्यूशन में चेंज किया गया था, ठीक है, कुछ नई चीजें इंट्रोड्यूस की गई थी, तो वो किस कंटेक्स्ट में की गई थी वो पहले समझाता हूँ मैं आपको। डिफेक्शन का मतलब क्या होता है पहले ये समझो। डिफेक्शन मतलब क्या है, जैसे मान लीजिए मैं एक लीडर हूँ, पॉलिटिकल लीडर हूँ। अब मैंने क्या किया है, मैंने कांग्रेस की टिकट पे चुनाव लड़ा था, ठीक है, कांग्रेस की टिकट पे चुनाव लड़ा, मैं जीत गया चुनाव, ठीक है, कॉन्ग्रेचुलेशन बोलो मुझे आप, मैं जैसे मान लो एमएलए बन गया। अब मैं एमएलए बन गया हूं, कांग्रेस की सीट से बना हूं। अब मुझे क्या होता है कि कोई दूसरी पार्टी, मान लो जैसे सपोज एग्जांपल चल रही सारी चीजें, कि मुझे बीजेपी ने पैसे दिए बहुत सारे और बोला कि आप हमारे साथ आके जुड़ जाओ, ठीक है। तो पहले ये अलाउड था, तो पहले क्या करते थे, इस तरह से लीडर्स जीतते किसी पार्टी से और फिर चले किसी पार्टी में जाते हैं, क्लियर है। तो इस तरह से हमने आगे अभी इसी चैप्टर में स्टार्टिंग में क्या पढ़ा था कि लोग कैंडिडेट को देख के नहीं देते, कभी कभी पार्टी को देख के वोट देते हैं। तो लोगों ने हो सकता है कि मुझे वोट ना दियो, कांग्रेस पार्टी को वोट दियो, लेकिन मैंने तो अब क्या करा, बदल ली अपनी पार्टी। तो इस तरह से पहले डिफेक्शन होता था, ठीक है। I hope आपको डिफेक्शन क्लियर हुआ। तो इसी के अगेंस्ट में एंटी डिफेक्शन लॉ पास किया गया था कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट ला के। अब मैं आपको इसके कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल ये सारी चीजें भी बता सकता हूं, लेकिन हमें नहीं जानना। अभी भी लिमिटेड पर्सपेक्टिव से समझो कि कॉन्स्टिट्यूशन में क्या इस तरह का जो पहले एक नियम चल रहा था उसको बदला बदला गया। क्या बदला गया कि जिस तरह से जो एमपीज और एमएलएज होते हैं, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट्स और मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली, तो to stop them M Ps and M L As from defection. तो ये जो डिफेक्शन की पॉलिसी को अडॉप्ट करते थे कि पैसे के बिहाव, पैसे के लालच में क्या करते थे, अपनी पार्टी बदल लेते थे, उसे रोका गया। उसे कैसे रोका गया, तो एक एंटी डिफेक्शन लॉ लाया गया हमारी कंट्री में, जिसके चलते अगर मान लो अब मैं ऐसा करता हूं कि चुनाव किसी पार्टी से लड़ा, किसी और पार्टी में जाके जुड़ रहा हूं, तो ठीक है इलेक्शन कमीशन बोलेगा चलिए जाइए आप, बिल्कुल जाइए, लेकिन क्या है कि आपकी जो टिकट है, टिकट या फिर आपकी सीट जो है, मतलब कि आप अब एमएलए नहीं रहोगे, आप आपकी पोजीशन से क्या कर दिए जाओगे, हटा दिए जाओगे। आया समझ में? तो इस तरह से बदलाव लाया गया। तो इससे क्या हुआ कि जो पहले इस तरह से पॉलिटिकल पार्टीज खरीदना और बेचना चलता रहता था ना, उसे रोका गया। अब आप बोलोगे सर ऐसा कभी कभी तो न्यूज में आज भी सुनने को मिलता है, तो क्या है कि रिटेल में एंटी डिफेक्शन लॉ लाया गया, मतलब जैसे एक या दो लोग अगर जाते हैं तो उनके ऊपर एक्शन लिया जाएगा, उनकी सीट को कैंसिल कर दिया जाएगा, मतलब उनकी जो पोजीशन है उसे हटा दिया जाएगा, वहां से रद्द कर दिया जाएगा। लेकिन अगर होलसेल में, होलसेल मतलब क्या है कि जैसे पार्टी में अगर पचास एमएलए है मान लो, और पचास एमएलए में से पच्चीस एमएलए पार्टी छोड़ रहे हैं, तो इसका मतलब क्या है कि एक दो की बात नहीं, यहाँ पे क्या है कि शायद पचास में से पच्चीस एमएलए अगर पार्टी छोड़ रहे हैं तो पच्चीस एमएलए डिससेटिस्फाइड है, कहीं ना कहीं कुछ पार्टी में गलत होगा, आया समझ में? तो यहाँ पे क्या है कि wholesale defection is allowed, retail defection is not allowed. तो I hope मैंने बहुत ही सिंपल वर्ड्स में आपको समझाने की कोशिश करी कि कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट लाया गया था ताकि जो एमपीज और एमएलए डिफेक्शन की पॉलिसी को अडॉप्ट करते थे उन्हें रोका जा सके। उसके बाद में क्या है कि अगर कोई डिफेक्शन के टुवर्ड्स जाता है तो उसे क्या किया जाएगा, उसकी पोजीशन से हटा दिया जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे क्या है कि ये तो बहुत अच्छी चीज आपको लगेगा, बहुत अच्छी चीज हुई है कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट लाके आपने पॉलिटिकल पार्टीज में रिफॉर्म की बात की गई, क्योंकि इसके चलते अब क्या है कि जो मनी का यूज होता था वो कम हो जाएगा। लेकिन ऐसा नहीं है। अब क्या होता है कि ये एंटी डिफेक्शन लॉ और इन सारी चीजों के चलते कि अगर किसी पॉलिटिकल पार्टी के किसी लीडर के अंदर, मतलब कोई एम एल ए है <coughs> सॉरी, तो कोई एम एल ए के मन में अगर डिसेंट की बात है, डिसेंट मतलब क्या होता है कि अगर वो नाखुश है किसी पॉलिसी से, उसे लग रहा है कि पार्टी में कुछ गलत हो रहा है, तो अपने अपने उस आ, आ, मतलब जो वो नाराज है तो अपनी उस नाराजगी को जाहिर भी नहीं कर पाएगा। क्यों? क्योंकि उसे डर रहेगा कि अगर मैं पार्टी छोड़ूंगा तो मेरी पोजीशन भी चले जाएगी। आया समझ में? तो किसी और पार्टी में अगर अच्छा काम हो रहा है, वो जुड़ना चाह रहा है उस पार्टी के साथ में, तो वो चाह कर भी नहीं जाएगा। क्यों? क्योंकि उसे लगेगा अगर मैं उधर जाऊंगा तो आ, ये एंटी डिफेक्शन लॉ के चलते मेरी पोजीशन छिन जाएगी मुझसे। तो ये जहां पे इसका एडवांटेज है वहीं पे डिसएडवांटेज भी। तो हम इन तीनों पॉइंट का एक ड्रॉबैक भी पढ़ते चलेंगे। यहाँ पे क्या है कि no dissents can be expressed by the M Ps और M L As after the emergence of anti defection law. तो एंटी डिफेक्शन लॉ आने के बाद में किसी के अंदर भी अगर डिसकंटेंट है, अगर पार्टी की पॉलिसी के अगेंस्ट में है, तो कोई बोल भी नहीं सकता है। क्यों? क्योंकि अगर वो अब बोलेगा तो एंटी डिफेक्शन लॉ के चलते उसकी his position was be would be reduced. ये सारा हुआ। अगला पॉइंट देखते हैं। I hope आपको पहला स्टेप समझ में आया कि क्या स्टेप लिया गया पॉलिटिकल पार्टी को रिफॉर्म करने के लिए। ये आपको ध्यान रखना है, कुछ पॉइंट्स हम जितने डिस्कस करेंगे तो डायरेक्ट आंसर में बनेगा कि how political parties can be reformed. इसको और ब्रेक करें अगर तो एक ऐसा क्वेश्चन बन सकता है कि what steps have been taken and what can be taken. ये ले लिए गए कदम है, ये लिए जा सकते हैं नीचे अभी जो डिस्कस करेंगे। तो पहला लिया गया कदम कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट वाला। दूसरा, candidates are required to file an affidavit. ठीक है, candidates are required to file an affidavit. यहां पे एफिडेविट शब्द समझाऊंगा मैं आपको, दो मिनट और रुकिए। To reduce to reduce money and muscle power. ठीक है, अब देखिए यहां पे क्या है कि अधिकतर हमने जो चैलेंजेस पढ़े थे उन चैलेंजेस में एक चैलेंज ये था ना कि you excessive use of money and muscle power. तो लोग पैसे के बल पे, अपनी ताकत के बल पे क्या करते हैं, इलेक्शन को, इलेक्शन के रिजल्ट को अपने तरफ इन्फ्लुएंस कर लेते थे। तो उस चीज को रोकने के लिए क्या किया गया, उस चीज को रोकने के लिए एक पॉलिसी लाई गई है गवर्नमेंट के द्वारा। क्या पॉलिसी है कि मान लो मैं एम एल ए हूं, ठीक है, बनना चाह रहा हूं, मैं कैंडिडेट हूं मान लो, तो अगर अब मैं एम एल ए बनना चाह रहा हूं तो मुझे क्या करना होगा, पहले एक एफिडेविट फाइल करना होगा। एफिडेविट क्या होता है? एफिडेविट एक तरह से क्या है कि एक, आप किसी ऑफिसर के सामने एक रिटर्न एविडेंस प्रूफ कर रहे हो, एक, एक शपथ पत्र दे रहे हो, प्रॉमिस कर रहे हो कि हाँ मैं जो इसमें लिख रहा हूं वो पूरे होशोहवास में लिख रहा हूं और जो लिखा है वो सही है, अगर आप गलत पाते तो उसके अगेंस्ट में एक्शन ले सकते हो। मतलब बोल सकते हैं एक ऑफिशियल प्रॉमिस होता है वो एक, ठीक है। तो उस एफिडेविट में, उस डॉक्यूमेंट में मैं सारी चीजों को क्या करता हूं, मेंशन करता हूं। तो candidates are required to file an affidavit. Affidavit जो होगा तो किस विषय पर होगा, what would be the topic of affidavit. ऐसा नहीं सिविक्स जियोग्राफी वाला टॉपिक। एफिडेविट का जो कंटेंट रहेगा वो रहेगा कि उनके पास कितनी प्रॉपर्टी है, तो सारी प्रॉपर्टी अपनी मेंशन कर देंगे कि आज की स्थिति में, आज चुनाव लड़ने वाला हूं मैं, मुझे टिकट मिल गया है, तो आज की स्थिति में मेरे पास इतनी इतनी संपत्ति है। दूसरी चीज कि आपको ये बताना होगा एफिडेविट में कि मेरे अगेंस्ट में ये ये क्रिमिनल केसेस पेंडिंग है और इसके अलावा मैं कहीं और इंडल्ज नहीं हूं किसी भी और दूसरे क्रिमिनल केस में। या फिर आपको एक तरह से क्या करना होगा कि अपनी सारी इंफॉर्मेशन को इलेक्शन कमीशन के सामने क्या करना होगा, एग्जिबिट अपना एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, अपनी प्रॉपर्टी, ठीक है, अपना if any serious criminal case is pending against you, तो ये सारी चीजें आपको क्या करना होगी, एफिडेविट में लिख के देना होगी। इससे फायदा क्या होगा पता है, इससे फायदा ये होगा कि जब आप एफिडेविट में लिख के दोगे तो वो जनरल पब्लिक के सामने क्या हो जाता है, वो जनरल पब्लिक के सामने डिस्प्ले हो जाता है, लोगों को पता चल जाता है अच्छा कि ये कैंडिडेट जो चुनाव में लड़ने वाले हैं तो इनके पास कितनी प्रॉपर्टी, इनके अगेंस्ट में कोई सी क्रिमिनल केसेस तो नहीं है, इनकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या है। तो इस तरह से आपने एफिडेविट में सारी चीजें दे दी है, तो उसके बेसिस पे आप लोग क्या कर लेंगे, वो एक अपना माइंडसेट बना लेंगे। वो दिख जाएगा ना कि कोई मनी पावर का यूज कर रहा है, कोई मसल पावर का यूज कर रहा है और इलेक्शन जीत रहा है। तो अब क्या है कि पहले पता नहीं था, लेकिन जब अब एफिडेविट में सारी चीजें आ गई तो अब सब कुछ वो पब्लिक डोमेन में है। अब जब सारी चीजें पब्लिक डोमेन में है तो बहुत आसान होगा पब्लिक के लिए पता करना कि किसके पास में कितनी मनी है, किसके पास में कितना मसल पावर है और उसका कितना इस्तेमाल कर रहा है, कितना सही इस्तेमाल कर रहा है, कितना गलत इस्तेमाल कर रहा है। तो इस बेसिस पे हम जो हमने एक चैलेंज देखा था हमारा स्टार्टिंग में, क्या कि money and muscle power is a major challenge if we talk about political parties, तो उसे हम ओवरकम कर पाए। क्यों? क्योंकि कैंडिडेट्स को अब एफिडेविट फाइल करना होता है। तो आप बोलेंगे बड़ी अच्छी चीज़ है, लेकिन यहाँ पर भी इसमें एक लूप होल है। वो क्या है लूप होल? कि एफिडेविट तो आप फाइल कर देते हैं, लेकिन इस चीज़ के लिए कोई प्रोविजन नहीं कि जो एफिडेविट में लिखी गई चीज़ें वो कितनी सही है या कितनी गलत है। तो ये एक मतलब बोन ऑफ कंटेंशन है कि जहाँ पे आपने एफिडेविट तो फाइल करवा लिया, लेकिन एक बार पावर में आने के बाद में वो इंसान फिर कितना सही है कितना गलत है वो एफिडेविट उसी के हिसाब से जान लेती है वो सारी चीज़ें। ठीक, तो हमने दो ये एफर्ट्स देखे कि दो क्या चेंजेस लाए गए हैं पॉलिटिकल पार्टीज को रिफॉर्म करने के लिए। अब तीसरा चेंज देखते हैं। तो अगर आपको ध्यान हो चैलेंजेस में हमने पहला चैलेंज क्या पढ़ा था, लैक ऑफ इंटरनल डेमोक्रेसी। ठीक है, तो ये उसी चीज को कम करने के लिए है क्या कि इलेक्शन कमीशन ने मैंडेटरी कर दिया कि अब जितना भी जो भी पॉलिटिकल पार्टीज है ये मैंडेटरी कर दिया कि political parties are required to hold their organisational elections and file their income tax return. मतलब हम क्या देखते थे कि पार्टी की जो टॉप पोजीशन है उस पर कुछ टॉप लीडर्स होते हैं, वही सारी चीजें डिसाइड करते, वही सारा सब कुछ अपने हिसाब से करते। लेकिन अब ऐसा नहीं चलेगा। अब किसके पास पावर आ गई है? अब पावर आ गई है जनता के पास में। जनता के पास में इन the sense कि जो पार्टी के बॉटम लीडर्स थे या फिर जो पार्टी में कह सकते हैं कि एक्टिव मेंबर्स का रोल प्ले करते हैं जिनके पास में पावर नहीं है। तो इलेक्शन कमीशन ने सोचा कि अगर ट्रांसपेरेंसी लाना है तो उसके लिए हमें ऑर्गेनाइजेशनल इलेक्शंस करवाना होगा, जिसके चलते कि एक जो इंटरनल डेमोक्रेसी की हम बात कर रहे थे वो डेमोक्रेसी आ सके। उसी के साथ साथ में अगर आपको ध्यान हो तो मैंने आपको पॉलिटिकल पार्टीज और बिजनेसमैन के बीच में जो नेक्सस होता है उसके बारे में बताया था। उस नेक्सस को कैसे तोड़ा जा सकता है? उस नेक्सस को तोड़ा जा सकता है इनकम टैक्स रिटर्न्स की फाइल करवा के। पॉलिटिकल पार्टीज बोलती है हमें तो लोगों ने चंदा दिया है और तब हमारे पास इतना पैसा आया, और करोड़ों में पैसा आ जाता है, चार हजार करोड़, पांच हजार करोड़। ठीक, तो अब मुझे ये बताइए कि जब जनता इतनी अमीर हो गई, चार हजार पांच हजार करोड़ दे रही है, तो फिर देश में गरीबी क्यों है? तो बहुत सारे ऐसे सवाल है अगर उसमें हम जाते तो। तो यहाँ पे समझना क्या है, समझने वाली मेन चीज ये है कि पॉलिटिकल पार्टीज जो है तो पॉलिटिकल पार्टीज को ये इलेक्शन कमीशन ने कुछ मैंडेटरी कर दी है चीजें कि ये ये करना है आपको, ये नहीं करना है। लेकिन अधिकतर क्या होता है कि ये सारी चीज़ें सिर्फ फॉर्मेलिटी बन के रह जाती है कि हाँ हम ऑर्गेनाइजेशनल इलेक्शंस करवाएंगे, हम इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करेंगे, ये सारा सब कुछ। अल्टीमेटली बहुत पावरफुल होती है पॉलिटिकल पार्टीज, तो वो अपने इंटरेस्ट के हिसाब से इन चीज़ों को, इन लॉज को बनाती है। ठीक है, लॉज उन्हें गवर्न नहीं करते हैं, laws are being governed by the political parties.
It is the sad reality. तो ये हो गया हमारा, हमने क्या क्या देखा कि अभी तक क्या एफर्ट्स लिए गए हैं पॉलिटिकल पार्टीज को रिफॉर्म करने के लिए। तीन पॉइंट मैंने आपको बनवा दिए। पहला क्या है, पहला एंटी डिफेक्शन लॉ वाला, दूसरा जो हमने पॉइंट पढ़ा था वो एफिडेविट फाइल करने वाला, तीसरा ये इस तरह से क्या है मैंडेटरी कर दिए ऑर्गेनाइजेशनल इलेक्शन और इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करने वाला। तो ये तीन चीजें कर चुके हैं। क्वेश्चन अगर देखो यहां से भी ट्विस्ट होगा तो what are the steps which are being taken to reform political parties, तो these are the steps which are being taken, ठीक है, पहले से ले चुके हैं step which can be taken. What are the suggestions की अगर बात की जाए, अगर ऐसा क्वेश्चन बनता है तो सजेशंस में ये सारे सब कुछ डालना है, और इन जनरल क्वेश्चन बन गया कि how can we reform reform political parties, तो उसमें सारा सब कुछ हो जाएगा, ठीक है। तो अब अगर सजेशंस की बात करें हम, तो जैसे मैंने आपको ये बताया था कि यहां से सजेशन है ये, ठीक है, ये सजेशन और इतना ऊपर वाला हमारा स्टेप्स ले चुके हैं हम जो वो है। तो laws to regulate internal affair should be made. अब क्या होता है, वही वाली बात है जो हमारा लैक ऑफ इंटरनल डेमोक्रेसी वाला जो चैलेंज था कि इंटरनल अफेयर्स को कैसे मैनेज करना है, उसके लिए लॉज बना दिए जाए, कंपलसरी कर दो। आप जब यहाँ पे देख रहे हैं कि फॉर्मेलिटी के हिसाब से ही होता है, बस ऑर्गेनाइजेशनल इलेक्शन करवाना है, ये इलेक्शन कमीशन ने मैंडेटरी कर दिया, लेकिन इलेक्शन कमीशन भी उस पर स्टेप नहीं ले रहा है और पार्टीज भी उस चीज को सीरियसली नहीं ले रही है। तो यहाँ पे लॉ बना दो, कानून बना दो, जो कानून तोड़ेगा उसको सजा दो, ठीक, कि आप एक रजिस्टर मेंटेन करेंगे, उस रजिस्टर में आपके पार्टी मेंबर्स का सारा सबका नाम होना चाहिए, कौन आ रहा है कौन जा रहा है, जो टॉप पोजीशन होगी उस पर इंसान कैसे पहुंच रहा है, उसके लिए एक प्रोसीजर हो। ऐसा नहीं कुछ भी बस कि डायनेस्टिक सक्सेशन चला आ रहा है कि आप बस इस फैमिली में जन्म ले लो तो आप पॉलिटिक्स में पक्का जाओगे, ऐसा कुछ नहीं होना चाहिए, ठीक है। Minimum numbers of ticket should be given to women. यहाँ पे क्या है कि स्पेसिफिक कोटा जो है आप वुमेन के लिए रिजर्व कर दो कि हाँ इतनी सीट्स पे वुमेन ही वुमेन कैंडिडेट को ही आपको क्या करना है, आ, मतलब इतनी सीट जो है इतनी सीट्स पे आपकी पार्टी का टिकट जो है वो वुमेन को ही मिलेगा। इससे क्या होगा, एक तो वुमेन एम्पावरमेंट होगा जो हमारा स्टार्टिंग में हमने पढ़ा था जेंडर कास्ट रीजन वाले चैप्टर में, वो भी हो जाएगा। उसके साथ साथ में डाइवर्सिफिकेशन होगा, पॉलिटिकल पार्टीज का रिफॉर्म ऐसे होगा कि अब पॉलिटिकल पार्टीज क्या कि जेंडर के बेसिस पे डिस्क्रिमिनेशन नहीं कर पाएंगी। उसके बाद में पॉलिटिकल पार्टीज में जब वुमेन पार्टिसिपेट पार्टिसिपेशन देखने को मिलेगा तो वो वुमेन पार्टिसिपेशन एक तरह से women women as a section के लिए कुछ अच्छे प्लान्स पॉलिसी बनाने पे जोर देगा, ठीक है। और क्या किया जा सकता है, there should be state funding of elections, ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है। अब क्या होता है, अलग अलग पॉलिटिकल पार्टीज, एक कोई छोटी सी पॉलिटिकल पार्टी जैसे हम बनाते हैं मार्कर पार्टी, ठीक है, तो अब क्या है, और एक बड़ी सी पॉलिटिकल पार्टी है कोई सी, तो अब दोनों पॉलिटिकल पार्टी में ऐसे ऑन पेपर अगर देखा जाए तो बोलते हैं नहीं नहीं इक्वालिटी है, सारी चीजें भैया डेमोक्रेसी में रह रहे हैं आप, लेकिन क्या है, लेकिन अगर आप प्रॉब्लम को समझोगे तो प्रॉब्लम ये रहती है कि बड़ी बड़ी पॉलिटिकल पार्टीज के पास में बहुत पैसा रहता है, छोटी पॉलिटिकल पार्टीज के पास में पैसा नहीं रहता है। तो वहां पे स्टेट फंडिंग का कंसेप्ट लेके आ जाना चाहिए। स्टेट फंडिंग का कंसेप्ट क्या होना चाहिए कि गवर्नमेंट पैसा देगी, किस चीज के लिए आपको एडवर्टाइजमेंट करना है गवर्नमेंट पैसा देगी, तो गवर्नमेंट फिक्स अमाउंट देगी कि हाँ इतने में ही करना है, इससे ज्यादा आप खर्च नहीं करोगे। तो इस तरह से स्टेट फंडिंग को क्या कर दिया जाना चाहिए, एकदम मैंडेटरी कर दिया जाना चाहिए कि हाँ गवर्नमेंट इससे ज्यादा पैसा नहीं देगी, इससे ज्यादा सपोर्ट नहीं देगी और आपको इतने में ही करना है, इससे ज्यादा करोगे तो आपके ऊपर एक्शन लिया जाएगा। और वो शेयर आप अगर चाह रहे हो कि नहीं हमारी पार्टी बड़ी हमें ज्यादा खर्चा लगेगा, तो आपके पिछले इलेक्शन के परफॉर्मेंस के बेसिस पर आपको कितने वोट मिले थे उस हिसाब से चीजों को सेट कर सकते हैं। तो आ, Some solution can be brought out of this कि कैसे करना है कैसे नहीं करना है। बाकी ये किया जा सकता है कि स्टेट फंडिंग को क्या कर दिया जाए, मैंडेटरी कर दिया जाए। अब ये वाली जो बात थी ना हमने एफिडेविट वाली, तो अभी रिसेंटली सुप्रीम कोर्ट का एक जजमेंट आया था जिसमें उन्होंने ये इलेक्शन से पहले की बात होती थी कि इलेक्शन से पहले कैंडिडेट को फिल करना रहेगा, अब इलेक्शन के बाद में भी करना रहता है। मतलब आप हारे जीते हो क्या हो जो भी है, तो इलेक्शन के बाद में जैसे आप जीत गए, पांच साल तक आप पावर में रहे, अब आप हार गए तो अब आपको पांच साल बाद फिर से क्या करना होगा, अपनी प्रॉपर्टी की, अपने अगेंस्ट में अगर कोई क्रिमिनल केसेस है, अपने एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की, उन सारी चीज़ों की रिपोर्ट देना होता है एफिडेविट के थ्रू। तो ये आ, काफ़ी अच्छा स्टेप लिया गया है गवर्नमेंट के द्वारा, ठीक। तो ये तीन चीज़ें और बताई मैंने आपको कि और कैसे रिफॉर्म की जा सकती है पॉलिटिकल पार्टीज। लास्ट जो हम देखेंगे कि दो और तरीके हैं जिससे पॉलिटिकल पार्टीज को रिफॉर्म किया जा सकता है। हम सात तरीके पढ़ लिए हैं, तो सातों तरीके में से आपको पांच याद रखना है। कोशिश ये करिएगा कि सातों याद रखें और उसको एक अच्छा समराइज्ड वे में एक आंसर बना सके उस पर। क्या है रोल ऑफ पीपल, मतलब आपको पॉलिटिकल पार्टीज को सुधारना है तो democracy is governed by whom, democracy is governed by the citizen, citizen of that country. तो जब तक लोग अपनी सहभागिता नहीं दिखाएंगे अच्छी तरह से तब तक कैसे चीजें बदलेगी। तो यहाँ पे लोग जितनी भी जन, जनता है वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकती है by by petitioning, publicity and agitation. आप पॉलिटिकल पार्टीज के अगेंस्ट में पिटिशन डालो सुप्रीम कोर्ट में, ठीक है। आप एजिटेशन मतलब विद्रोह दिखाओ उस चीज के अगेंस्ट में, आप पब्लिसिटी करो उस चीज की क्या ये सही है ये गलत है। तो जब तक जनता सक्रिय नहीं होगी तो लोग यूं ही मूर्ख बनाते रहेंगे। तो वहां पे जनता का एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल हो सकता है। उसी के साथ साथ में active involvement of those who want the reform. अब क्या होता है, एक सिंपल सा कंसेप्ट है, देखिए रोड पे मान लो बहुत सारे क्या है, रोड पे बहुत सारे पत्थर हैं अगर, या फिर रोड पे बहुत सारा कचरा है, तो अगर आपको क्रॉस करके जाना है तो आप सिर्फ वहां पे खड़े होके ऐसा बोलते रहोगे कि यार रोड खराब है, सही करना चाहिए सारी चीजें, तो उससे काम नहीं चलेगा। आप गाड़ी से उतर के जब तक आप उन चीजों को हटाओगे नहीं कैसे होगा। हम सब बोलते हैं कि हमारी इंडियन पॉलिटिक्स क्या है, बहुत इंडियन पॉलिटिक्स बहुत गंदी हो चुकी, बहुत कीचड़ हो चुका है इसका, लेकिन साफ करना है तो आपको खुद को उतरना पड़ेगा ना उसमें। तो वही चीज है कि हम जो लोग बा, बातें करते हैं कि हाँ रिफॉर्म लाने की जरूरत है, उन लोगों को क्या करना चाहिए, उन लोगों को पॉलिटिक्स में जाना चाहिए, ठीक है, पॉलिटिकल पार्टीज का पार्ट बनना चाहिए, तब जाके कहीं ना कहीं चीजें रिफॉर्म होगी, ठीक है। अगर आप चेंज चाहते हो तो जैसे गांधी जी का एक कोट है ना, आप लोगों ने पढ़ा होगा, be the change which you want to see in the world, मतलब आप जो बदलाव चाहते हैं आप वो खुद बन जाइए, तो अपने आप चीजें बदल जाएगी, सुधर जाएगी। How can parties be reform, तो ये सारा सब कुछ हमने पढ़ा उस बारे में। I hope आपको ये वाला जो कंसेप्ट था how can parties be reformed, या फिर क्वेश्चन अगर बन सकता है कि there are many challenges, how this challenges can be overcomed, तो वो सारा सब कुछ आप इसके थ्रू कर सकते हैं। I hope आपको सारी चीजें समझ में आई है। तो इसी के साथ हमारा थ्योरी पार्ट जो था चैप्टर पॉलिटिकल पार्टीज का वो कंप्लीट हो चुका है। अब नेक्स्ट वीडियो में हम क्या पढ़ेंगे, नेक्स्ट वीडियो में हम पढ़ेंगे कि किस तरह से क्वेश्चन बन के आ सकते हैं इस चैप्टर से। तो थ्योरी पार्ट हो गया, आप क्वेश्चन आंसर वाले पार्ट पर हम डिस्कस करेंगे क्या क्या क्वेश्चंस क्या क्या पोटेंशियल क्वेश्चन हैं जो इस चैप्टर से पूछे जा सकते हैं। इस चैप्टर के नोट्स आप हमारी official website magnet brains dot com पर जाकर बहुत आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। magnet brains dot com पर क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, सभी चैप्टर्स और सभी चैप्टर्स के सब टॉपिक्स एक अरेंज फॉर्मेट में अवेलेबल हैं, जिन्हें आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं और डाउनलोड कर सकते हैं। Feel free to visit our official website magnet brains dot com. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस के साथ। Thank you, thank you very much.